Bharti Vision Classes पर सभी साथियों का एक बार पुनः स्वागत है। साथियों, आज का क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज हम इस क्लास में आधे अधूरे नाटक को लेकर आए हैं, जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगी। यह नाटक जो है बहुत सारे प्रतियोगी परीक्षा के सिलेबस में लगा हुआ है। तो जितने विद्यार्थी जिनके प्रतियोगी परीक्षा में आधे अधूरे नाटक लगा हुआ है, उनके लिए ये क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस क्लास में हम आधे अधूरे नाटक को बहुत ही बेहतरीन तरीके से पढ़ेंगे और इस क्लास को पढ़ने के बाद आपको आधे अधूरे नाटक से संबंधित कोई भी समस्या नहीं होगी, जो भी कंफ्यूजन होगा, डाउट्स होंगे, वो बिल्कुल सॉल्व हो जाएंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले हम लेखक परिचय देख लेंगे। तो इसके लेखक कौन है? तो मोहन राकेश हैं, जो बहुत ही विख्यात महान लेखक माने जाते हैं। यह जो इसका प्रकाशन वर्ष पहले देख लेते हैं। आधे अधूरे नाटक का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी। किस पत्रिका में प्रकाशित हुई थी? धर्मयुग पत्रिका में। किस पत्रिका में? धर्मयुग पत्रिका में। अब हम सबसे पहले लेखक परिचय देख लेते हैं। तो मोहन राकेश का जन्म आठ जनवरी उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी अमृतसर पंजाब में हुआ था। कहाँ हुआ था? तो अमृतसर पंजाब में। कब? आठ जनवरी उन्नीस सौ पच्चीस। मृत्यु इनका कब हुआ? तीन दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर दिल्ली में। इसके बाद इनके पिता का नाम देख लेते हैं। तो मोहन राकेश के पिताजी का नाम क्या था? करमचंद अरोरा। क्या नाम था? करमचंद अरोरा। इनका मूल नाम क्या था? तो याद रखना, ये बहुत बार प्रतियोगी परीक्षा में पूछा है कि मोहन राकेश का मूल नाम क्या है। तो मोहन राकेश का मूल नाम था मदन मोहन उगलानी। क्या नाम था? मदन मोहन उगलानी। सभी महत्वपूर्ण परीक्षा की दृष्टि से। अब इनकी प्रमुख कृतियों पर चलते हैं। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे इनके उपन्यास की। तो उपन्यास में जो महत्वपूर्ण उपन्यास है अंधेरे बंद कमरे, इसका जो प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी। न आने वाला कल, इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ सत्तर। अंतराल, इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ तिहत्तर। इनका एक और उपन्यास है कांपता हुआ दरिया। अब यहाँ चर्चा है इनकी एक और उपन्यास की, जो हो सकता है परीक्षा में पूछ दे कि <clears throat> मोहन राकेश का वह कौन सा उपन्यास है जो क्या है अप्रकाशित, यानी जिसका प्रकाशन नहीं हुआ है। तो रोशनी जो की बाहें, रोशनी की बाहें इनका अप्रकाशित उपन्यास है, यानी इसकी रचना तो हो चुकी है परंतु आज भी इसका प्रकाशन नहीं हुआ है। तो इनके उपन्यास देख लिए यहाँ, अंधेरे में बंद कमरे, न आने वाला कल, अंतराल, कांपता हुआ दरिया और रोशनी की बाहें, जो क्या है अप्रकाशित है। अब नाटक की चर्चा करते हैं। तो मोहन राकेश की नाटक है, यहाँ देख लीजिए।
आषाढ़ का एक दिन बहुत ही प्रसिद्ध नाटक है, जरूर देख लीजिएगा। मल्लिका वाला जो नाटक है बहुत ही बेहतरीन नाटक है, इसे आप जरूर पढ़ना। ऐसी बहुत सारे प्रतियोगी परीक्षा के सिलेबस में ये भी नाटक लगा हुआ है। लहरों का राजहंस, लहरों का राजहंस ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण नाटक है, नंद और नंद का जो नाटक है इसमें। इसके अलावा देखिए आधे अधूरे, जिसको अभी हम पढ़ेंगे, तो इनके तीन महत्वपूर्ण नाटक हैं। आषाढ़ का एक दिन, मल्लिका और कालिदास की जो नाटक है, लहरों का राजहंस, इसके अलावा इनका आधे अधूरे, जिसको आज हम इस क्लास में पढ़ेंगे। आगे बढ़ते हैं। पैर तले की जमीन, देखिए यहाँ बहुत जितने महत्वपूर्ण पॉइंट थे, बिंदु थे, उसको सबको हम लेकर आए हैं। पैर तले जमीन इनका अधूरा नाटक है, याद रखिएगा। मोहन राकेश का अधूरा नाटक एक है जिसका नाम है पैर तले की जमीन। क्या नाम है? पैर तले की जमीन, जो क्या है, अधूरा नाटक है, जिसे किसने पूरा किया? तो कमलेश्वर जी ने पूरा किया। कमलेश्वर भी बहुत ही विख्यात साहित्यकार हैं। तो पैर तले की जमीन मोहन राकेश का अधूरा नाटक था, जिसे किसने पूरा किया? तो कमलेश्वर जी ने पूरा किया। अब आगे चलते हैं, एकांकी देख लेते हैं। अंडे के छिलके बहुत ही बेहतरीन एकांक एकांकी है, पढ़ लेना जरूर। सिपाही की माँ, प्यालियाँ टूटती हैं, बीज नाटक, रात बीतने तक, ये सभी क्या है? तो ये सभी मोहन राकेश जी के क्या हैं? तो एकांकी हैं। प्रमुख कहानियाँ देख लेते हैं। इंसान के खंडहर 1990 में प्रकाशित हुई। मिसपाल, जो JHARKHAND CGL का सिलेबस जो है, जिसका हिंदी पेपर टू इसमें लगा हुआ है। मलबे का मालिक उन्नीस सौ सड़सठ, जानवर और जानवर उन्नीस सौ अंठावन, पहचान उन्नीस सौ बहत्तर। इनके अन्य बहुत सारे कहानियां हैं, परंतु ये प्रमुख कहानियां हैं, इनसे इनसे प्रतियोगी परीक्षा में प्रश्न आ चुके हैं। अब हम चलते हैं, क्योंकि मेरा ये क्लास था आधे अधूरे नाटक से जुड़ा हुआ क्लास था, बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है। जो विद्यार्थी अभी तक Bharti Vision Classes को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप अंत में सब्सक्राइब कर देना, और जितना हो सके वीडियो पूरा देखने के बाद ही आप वीडियो को लाइक करना और शेयर करना, ताकि अन्य प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हिंदी के बच्चे के पास यह महत्वपूर्ण वीडियो क्लास चला जाए। देखिए आप आधे अधूरे नाटक के महत्वपूर्ण तथ्य की चर्चा करेंगे। और आपको बता दूं, किसी को नोट्स चाहिए, हिंदी साहित्य का नोट्स अगर किसी को चाहिए तो संपूर्ण नोट्स उपलब्ध है, वो भी हस्तलिखित यानी हैंड राइटिंग इंग्लिश में कहते हैं, तो हस्तलिखित जिसे भी नोट्स चाहिए सब कुछ उपलब्ध है। मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया हुआ, वहाँ से हमसे जुड़ सकते हैं। इसके अलावा Bharti Vision Classes का टेलीग्राम ग्रुप भी चलता है, टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक नीचे दिया हुआ है, वहाँ सब हमसे टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन कर सकते हैं और नोट्स चाहिए वहाँ से भी आपको प्राप्त हो जाएंगे। उसके लिए कुछ परचेस करने होंगे जो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करेंगे या फिर डायरेक्ट हमारे नंबर से हमसे कॉल करके आपको जानकारी मिल जाएगी। चलिए अब चर्चा करते हैं आधे अधूरे नाटक से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्य, एक एक बिंदु को हम लेकर आए हैं, महत्वपूर्ण बिंदुओं को। सबसे पहले आधे अधूरे नाटक उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रकाशित हुआ। कब प्रकाशित हुआ? तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। आधे अधूरे नाटक का प्रथम मंचन श्री ओम शिवपुरी के निर्देशन में। किनके निर्देशन में? तो श्री ओम शिवपुरी के निर्देशन में प्रथम मंचन, इसको याद रख लेना। आधे अधूरे नाटक का प्रथम मंचन श्री ओम शिवपुरी के निर्देशन में दिशांतर द्वारा दिल्ली में फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। यानी इसका प्रथम मंचन कहाँ हुआ था? तो दिल्ली में हुआ था। किसके द्वारा? तो दिशांतर द्वारा। और इसके निर्देशक कौन थे, किनके निर्देशन में? तो ओम शिवपुरी के निर्देशन में। और कब? तो उन्नीस सौ उनहत्तर। यहाँ से देखिए कितने पॉइंट बन रहे हैं। आधे अधूरे नाटक का प्रथम मंचन कब हुआ? उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। कहाँ पर हुआ? तो दिल्ली में। एक एक पॉइंट को समझिए, कहाँ हुआ? तो दिल्ली में। किसके द्वारा हुआ? तो दिशांतर के द्वारा। उसके निर्देशन कौन थे? तो श्री ओम शिवपुरी। और यह हिंदी साहित्य का प्रथम मंचन इसका हुआ था, यानी आधे अधूरे नाटक का प्रथम मंचन हुआ था। यहाँ बहुत सारे पॉइंट बने इससे। आगे देखिए, यह तीन अंकों का नाटक है। कितने अंकों का नाटक है? तीन अंकों का नाटक है। यह मध्यवर्गीय पारिवारिक जीवन पर आधारित एक समस्या और चरित्र प्रधान नाटक है। सभी महत्वपूर्ण पॉइंट को लेकर आए, हो सकता है प्रश्न बन सकता है वह कौन सा नाटक है जो मध्यवर्गीय पारिवारिक जीवन पर आधारित एक समस्या और चरित्र प्रधान नाटक है। तो यह नाटक जो है वो मध्यवर्गीय पारिवारिक जीवन पर आधारित एक समस्या और चरित्र प्रधान नाटक है। इस नाटक में पारिवारिक विघटन, स्त्री पुरुष संबंध इत्यादि का सफल चित्रण हुआ है। यानी स्त्री पुरुष के बीच जो संबंध होता है उसका भी इसमें चित्रण हुआ है। और पारिवारिक विघटन यानी परिवार के लोग किस प्रकार बेघर हो जाते हैं, अर्थात परिवार में किस प्रकार लोग मेल जोल नहीं होता, उसका भी इसमें सफल चित्रण हुआ है। यह नाटक समकालीन जिंदगी का पहला नाटक है जिसमें मौजूदा जीवन की विडंबना को रेखांकित किया गया है। यानी यह ऐसा नाटक है जिसमें समकालीन नाटक है, समकालीन नाटक जिंदगी का इसमें चर्चा है, जिसमें मौजूदा जीवन में जिस प्रकार लोग रहा करते हैं उसको इसमें रेखांकित किया गया है। यह नाटक स्त्री पुरुष के बीच लगाव और तनाव का दस्तावेज है। यह जो नाटक है वह स्त्री पुरुष के बीच तनाव और लगाव, देखिए दोनों चीज़ है, लगाव और तनाव दोनों की चर्चा है। कहीं लगाव है तो कहीं तनाव है, दोनों का इसमें क्या है तो चर्चा है। इस नाटक का नायक महेंद्रनाथ है। कौन है? तो इस नाटक का नायक महेंद्रनाथ है और नायिका कौन है? तो सावित्री है। अब ये दोनों कौन है? तो ये दोनों पति पत्नी, याद रखना, पति और पत्नी है। ये दोनों क्या है? पति और पत्नी, ये दोनों पति पत्नी है।
सावित्री नाटक के प्रारंभ से लेकर अंत तक बनी हुई है, यानी आधे अधूरे नाटक में जो सावित्री है, जो नायिका पात्र के रूप में है, यानी महेंद्रनाथ की पत्नी है, और संपूर्ण नाटक में प्रारंभ से लेकर अंत तक बनी हुई है। अगला महत्वपूर्ण पॉइंट, सावित्री महेंद्रनाथ के साथ विवाह करके खुश या संतुष्ट नहीं है। यानी सावित्री जो है महेंद्रनाथ के साथ विवाह करके न तो खुश है और ना ही संतुष्ट है, इसलिए कि वह अपने जीवन के संपूर्ण सुख के लिए अन्य पुरुषों की तलाश में है। यानी वह अपने जीवन में संपूर्ण सुख चाहती है, संपूर्णता को चाहती है, जो महेंद्रनाथ से उसको नहीं मिला है, तो वो अन्य पुरुषों के भी तलाश में जिसके साथ उनका जीवन, संपूर्ण जीवन बीत सके, यानी संपूर्ण सुख की प्राप्ति हो सके, इसके लिए वो दूसरे अन्य पुरुषों के भी तलाश में है। सावित्री का अन्य पुरुषों से संबंध होने के कारण महेंद्रनाथ और सावित्री का दाम्पत्य जीवन कलहपूर्ण है। ये तो ऐसा होता ही है कि पति पत्नी के बीच अगर एक प्रकार से डाउट आ जाते हैं या फिर एक दूसरे पर विश्वास नहीं होता, या फिर पति किसी और के साथ बातचीत करता है या फिर पत्नी किसी और के साथ बैठती है, बातचीत करती है, तो दोनों के बीच निश्चित है कि क्या हो जाएगा, दोनों के बीच ये जो मन मुटाव है, कलहपूर्ण आना ही है। तो सावित्री अन्य पुरुषों के साथ संबंध था, यानी बहुत सारे पुरुषों का संबंध था, जिसे महेंद्रनाथ और सावित्री का जो दाम्पत्य जीवन है, उनका जो पारिवारिक जीवन है, वो क्या था, कलहपूर्ण था, हमेशा लड़ाई झगड़ा होते रहता था। यहाँ तक कभी कभी महेंद्रनाथ गुस्से में सावित्री को पीट भी देता था। इस नाटक की कथा की शुरुआत काले सूट वाला आदमी से होता है। याद रखना, ये भी महत्वपूर्ण है। इस नाटक की कथा का जो शुरुआत होता है उस किसके द्वारा, तो काले सूट वाले आदमी के द्वारा होता है, जो इस नाटक में पुरुष एक की, पुरुष दो की, पुरुष तीन की और पुरुष चार की भूमिका में है। यानी इस नाटक में चार पुरुष आए, पुरुष एक, पुरुष दो, पुरुष तीन और पुरुष चार, और चारों भूमिका में कौन है, तो काला सूट वाला आदमी ही है। आगे, आधे अधूरे नाटक का कार्यस्थल मकान में बैठने का कमरा है, जिसमें, यानी आधे अधूरे नाटक का जो कार्यस्थल है वो कौन सा स्थल है, मकान में बैठने का कमरा, जिसे आजकल के ज़माने में कहते हैं हॉल। क्या कहते हैं, हॉल कहते हैं, कहते हैं ना आजकल के ज़माने में। तो थोड़ा हॉल, घर में कमरा होता है, कमरा के बाद हॉल होता है, उसमें थोड़ा उसकी चौड़ाई लंबाई थोड़ा कमरे से ज़्यादा होती है, उसमें बहुत सारे चीज़ रखे जा सकते हैं। तो उस मकान में बैठने का कमरा, उसमें क्या क्या है देख लीजिए। एक सोफे, कुर्सियाँ, मेज़ें, अलमारी, किताबें और कुछ फाइलें इत्यादि सभी क्या हैं, तो कमरे में जो कमरा में बैठने का जो स्थल है, जहाँ पर लोग बैठा करते हैं, वहाँ पर ये सभी चीज़ें लगी हुई हैं। अक्सर जिसके यहाँ भी जाइएगा तो आपको जो अभी हम बोले हॉल में, उनके हॉल में जाइएगा तो आपको ऐसा ही मिलेगा, सोफा लगा हुआ रहेगा, कुर्सी लगा हुआ, मेज़ लगा हुआ रहेगा, अगल बगल में अलमारी भी लगा हुआ रहेगा, किताबें फाइलें वगैरह सब अलमारी में रखी हुई मिलेगी। ऐसी हर किसी के यहाँ होता है। आगे है, इस नाटक में परिवार का प्रत्येक सदस्य एक दूसरे से कटा हुआ है। अब इस नाटक में जो आधे अधूरे नाम से ही पता चल रहा है, तो इस नाटक में परिवार का प्रत्येक सदस्य एक दूसरे से क्या है, कटा हुआ है, नहीं किसी का मेल नहीं खाता है, तभी लोग एक दूसरे से कटते हैं। सावित्री का घर उसकी कमाई पर किसी तरह चल रहा है। सावित्री सावित्री जी का जो घर भी चल उसकी कमाई पर ही चल रहा है। सावित्री घर की मालकिन है। सावित्री कौन है? घर की मालकिन। अब घर उसी के द्वारा चलेगा तो घर का मालकिन कौन होगी? सावित्री तो ही होगी ना। एक समय महेंद्रनाथ घर का स्वामी था। अब देखो, एक समय ऐसा था, वो समय कब? सावित्री की कमाई से अभी उसका घर चल रहा था, परंतु एक समय ऐसा भी था जिसमें महेंद्रनाथ घर का क्या था, गृह स्वामी था, परंतु आज वह अपने घर में नौकर के समान है। यानी आज किस प्रकार अपने ही घर में रह रहा है, एक नौकर के भांति। यानी उसके साथ किसी का स्वभाव अच्छा से नहीं, यानी किसी का जो बर्ताव है अच्छा नहीं है, कोई भी उनसे अच्छा से बातचीत नहीं करता है। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट थे, ये महत्वपूर्ण पॉइंट आधे अधूरे नाटक से जुड़े हुए महत्वपूर्ण पॉइंट थे, इसे आप याद कर लेना क्योंकि यहाँ से प्रश्न बहुत बार आए हैं और बनते भी हैं। अब हम पात्र परिचय को देखते हैं, एक एक पॉइंट को चर्चा करेंगे, पात्र परिचय की चर्चा करेंगे। इतना बेहतरीन वीडियो आपको यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा क्योंकि हम हाथ से लिखकर खुद नोट्स तैयार करते हैं और आपके लिए बेहतरीन वीडियो लेकर आते हैं ताकि आप इस वीडियो क्लास को पढ़ें तो आपका जो डाउट है, प्रॉब्लम है, समस्या है, सब क्या हो, दूर हो। तब पात्र परिचय की चर्चा करते हैं। किसी को इसका नोट्स चाहिए तभी हम आपको वीडियो क्लास प्रारंभ करने से पहले बताएं कि Bharti Vision Classes पर जितने भी वीडियो क्लास है सभी का हस्तलिखित नोट्स आपको मिलेंगे। इसके लिए आप मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा मोबाइल नंबर भी दिया हुआ है, साथ ही साथ Bharti Vision Classes का टेलीग्राम लिंक भी है, वहाँ से भी जुड़ सकते हैं और या तो डायरेक्ट हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आपको पता चलेगा आपको ये सारे नोट्स कैसे मिलेंगे। और बता दूं एक चीज़ और कि Bharti Vision Classes पर पुनः अक्टूबर से यानी पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह अक्टूबर से क्या शुरू हो गया, तो पुनः एमसीक्यू टेस्ट शुरू हो गया। प्रतिदिन साठ प्रश्न सुबह, साठ प्रश्न रात्रि को टेस्ट होता है। जिसको इसमें भाग लेना है मात्र कितना पे करना है, दो सौ रुपया पे करके पूरे पंद्रह नवंबर तक आप टेस्ट दे सकते हैं। उसके लिए भी आपको हमसे डायरेक्ट कांटेक्ट करना होगा, उसका भी नंबर नीचे दिया हुआ है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा समय आपका नहीं लेते हैं। पात्र परिचय की चर्चा करते हैं। तो काला सूट वाला आदमी, क्योंकि सबसे पहले यही आता है इस नाटक में। नाटक की शुरुआत इसी के वार्तालाप से होती है, यानी आधे अधूरे नाटक की शुरुआत इसी के वार्तालाप से होती है।
नाटक के प्रारंभ में यह खुद से बातें करता हुआ दिखता है, यानी नाटक का प्रारंभ जो होता है उसमें जो संवाद है ऐसा लगता है काला सूट वाला आदमी खुद से ही बातें कर रहा है। आधे अधूरे नाटक में पुरुष एक, पुरुष दो, पुरुष तीन और पुरुष चार की भूमिका में है। और याद रखना आधे अधूरे नाटक में यह जो पात्र है वो पुरुष एक की भूमिका में भी, पुरुष दो की भूमिका में भी, पुरुष तीन की भूमिका में भी और पुरुष चार की भूमिका में भी यही पुरुष है। ये हम पहले भी आपको बता चुके हैं। उम्र कितना लगभग है? उनचास से पचास लगभग उम्र है काले सूट वाले आदमी का। अब आगे बढ़ते दूसरा पात्र है महत्वपूर्ण पात्र महेंद्र नाथ। अब यहाँ देखिए, यहाँ से प्रश्न आ जाएगा आधे अधूरे नाटक में पुरुष एक की भूमिका में कौन है, तो याद रखना महेंद्र नाथ। पुरुष एक की भूमिका में कौन है? महेंद्र नाथ। पहनावा क्या है तो पतलून कमीज। ये सभी महत्वपूर्ण है, सबको हम लेकर आए हैं। तो महेंद्र नाथ पुरुष एक की भूमिका में है, पहनावा पतलून कमीज। महेंद्र नाथ आधे अधूरे नाटक का एक नायक पात्र है। सावित्री का क्या है तो पति है। हृदय रोग से पीड़ित यानी ब्लड प्रेशर की बीमारी है। एक समय दोस्त जुनेजा के साथ मिलकर व्यापार यानी व्यवसाय करता था तो घर का स्वामी था। यानी एक समय ऐसा था जिस समय वो अपने मित्र जुनेजा के साथ मिलकर क्या करता था, व्यापार करता था, तो उस समय घर का स्वामी था, परंतु व्यवसाय में लगातार नुकसान होने से वह अब घर में बेकार बैठा रहता है। अब वो घर में क्या रहता है, बेकार बैठा रहता है। अपने घर में महेंद्र नाथ की हैसियत अब कैसी है तो नौकर सी, यानी नौकर के भांति अपने घर में ही रहता है। अब महेंद्र नाथ की उम्र कितना, लगभग उनचास वर्ष। कितना? उनचास वर्ष। परिवार के सभी सदस्य से टूटा हुआ है, यानी महेंद्र नाथ जो बेचारा वो परिवार के सभी सदस्य से टूटा हुआ है। क्यों टूटा हुआ? कि घर में उसका कोई उतना एक प्रकार से अभी के समय सम्मान देना, अभी लोग अंग्रेजी में बोलते वैल्यू देना कहते हैं ना, तो घर में उसका उतना सम्मान नहीं है इसके चलते। जबकि घर एक समय था कि घर के लोग इसे पूरा सम्मान देते थे, घर का स्वामी था क्योंकि उस समय व्यापार करता था, यानी जिस समय इसको व्यापार में लाभ होता था उस समय घर का स्वामी था, परंतु जैसे व्यापार में नुकसान होते चला गया, धीरे धीरे क्या हो गया, कर्ज में डूब गया, घर में बेकार बैठने लगा। और इसकी पत्नी क्या करने लगी, किसी किसी ऑफिस में जाकर काम करने लगी और उसी से पूरा घर चल रहा था, जिसके कारण घर में इसका जो हैसियत रहा वो पहले जैसा नहीं रहा। और भी पॉइंट है इससे जुड़े हुए महेंद्र नाथ से। पत्नी के प्रेमियों को घर में प्रवेश करते समय घर, यह घर से भाग जाता रहता है। ये भी याद रखना, इस नाटक में जब जब पत्नी के जितने भी प्रेमी हैं वे सभी जब एक एक करके घर में आते हैं, यानी महेंद्र नाथ के घर में यानी सावित्री के घर में, तो उस समय वहाँ उपस्थित नहीं रहता। यानी जब जब ये संवाद हुआ है, जब पुरुष दो आता है तो पुरुष दो आता है तो उस समय भी नहीं रहता है, पुरुष तीन आता है तब भी नहीं रहता है, पुरुष चार आता है तब भी नहीं रहता है। फिर अंत में जब सभी चले जाते हैं तब फिर इसका एंट्री अंतिम में कहा, नाटक के अंतिम में होता है। तो ये चीज़ समझ याद कर लेना कि पुरुष में जब भी पत्नी अर्थात सावित्री के प्रेमी लोग आते हैं तो ये घर में नहीं रहता, घर से हमेशा किसी न किसी बहाने घर से बाहर चला जाता है। और किसके पास चला जाता है? तो अपने मित्र जुनेजा के पास। महेंद्रनाथ अपनी पत्नी सावित्री से बहुत प्रेम करते हैं। अब देखिए, महेंद्रनाथ अपनी पत्नी सावित्री से प्रेम भी करते हैं, परंतु व्यवसाय में हानि से सावित्री की कमाई पर पलने के कारण दुखी हैं। याद रखना, महेंद्रनाथ अपनी पत्नी से प्रेम करते हैं, परंतु व्यवसाय में हानि होने के कारण अब वह किसकी कमाई से उनका जीवन यापन चल रहा है? तो सावित्री की कमाई से चल रहा है, जिसके कारण वे क्या है, बहुत ही दुखी हैं। नाटक के अंत में अपने परिवार से अपमानित होकर जुनेजा के घर चला जाता है, परंतु बीमार हो जाने के कारण वापस अपने घर लौट आता है। याद रखना, नाटक के अंत में ऐसा होता है कि वे अपने मित्र जुनेजा के यहाँ चला जाता है सभी से गुस्सा होकर, परंतु जब पुनः बीमार हो जाता है फिर से वापस आ जाता है अपने घर। और नाटक का अंत भी इसी से होता है। यानी नाटक के बारे में कहा गया कि सावित्री भी घर से चली जाती है किसी अन्य पुरुष के साथ रहने के लिए, तो वो भी उसका सपना, सावित्री का भी जो सपना वो भी पूरा नहीं होता है। और महेंद्र नाथ भी सोच के चलता है कि अब मैं वापस अपने घर नहीं आऊँगा, परंतु ये भी अपने घर वापस आ जाता है। यानी दोनों संपूर्णता की ओर चलते हैं, खासकर सावित्री, परंतु अंत में दोनों कहाँ लौटते हैं? अंत में दोनों क्या करते हैं, अपने घर ही लौट जाते हैं। और इसी से इस नाटक की कथा का अंत भी होता है। और आधा अधूरा यानी जिंदगी जो जो चाह रहे थे संपूर्णता को, संपूर्णता किसी को प्राप्त नहीं होता, दोनों अधूरे होकर अपने घर को लौटते हैं। अब सावित्री को देख लेते हैं। सावित्री इस नाटक में स्त्री पात्र के रूप में आई है, आधे अधूरे नाटक की नायिका है। इसका उम्र कितना है? तो सावित्री का उम्र चालीस वर्ष है। महेंद्रनाथ की क्या है? तो पत्नी। अपने पारिवारिक जीवन में संपूर्णता की तलाश में लगी रहती है, परंतु असफल होती है। यानी वो अपने पारिवारिक जीवन में कह सकते हो अपने जीवन में ही संपूर्णता की तलाश में हमेशा लगी रहती है, जिसके कारण कई पुरुषों से संबंध, कई पुरुषों के संपर्क में आती है, परंतु अंत में असफल होकर घर लौटती है। अपने परिवार में एक मात्र कमाने वाली स्त्री है। वह अपने परिवार में एकमात्र स्त्री जो कमाने वाली स्त्री है। सिंघानिया के दफ्तर में काम करती है। किसके दफ्तर में काम करती है? तो सिंघानिया के दफ्तर में काम करती है। आगे, अपने परिवार की आर्थिक स्थिति सुधारने और जीवन में संपूर्णता प्राप्त करने के लिए शिवजीत, जुनेजा, सिंघानिया, मनोज और जगमोहन से संबंध रखती है। किन किन व्यक्तियों से संबंध रखती है अपने घर की आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए? तो शिवजीत से रखती है, जुनेजा से रखती है, सिंघानिया से रखती है, मनोज से रखती है और जगमोहन से रखती है। सावित्री का चरित्र नारी के रूप में, सावित्री का जो चरित्र है वो चरित्रहीन नारी के रूप में चित्रित हुआ है। कैसी नारी के रूप में? चरित्रहीन, क्योंकि बहुत सारे पुरुषों से इनका संबंध था।
जगमोहन से सावित्री का खास संबंध है, परंतु जगमोहन से भी संपूर्णता नहीं मिलने पर, यहाँ थोड़ा सा यहाँ नहीं होगा, नहीं मिलने पर वापस घर को लौटती है। यानी जगमोहन से सावित्री का खास संबंध है, एक प्रकार से कह सकते हैं कि जो आंतरिक संबंध होता है, सब कुछ एक नाजायज संबंध जिसे कहा जा सकता है, तो जगमोहन से सावित्री का संपूर्ण संबंध था, जिसके बारे में महेंद्र नाथ भी जानता था। तो जगमोहन के साथ भागना भी चाहती है, परंतु जगमोहन जब मना कर देता है तो पुनः वह वापस क्या होती, घर लौटती है। यानी संपूर्णता की तलाश जगमोहन से चाहती है, परंतु जगमोहन से भी क्या होता है, संपूर्णता जब नहीं मिल पाता तो अंत में वो क्या होती है, वापस अपने घर को लौटती है। यह सिंघानिया से अशोक की नौकरी की सिफारिश भी करती है। यह ताला विषय होगा सिफारिश। तो ये सिंघानिया से भी क्या करती है, तो सिंघानिया कौन है तो आपको पता है ना, सिंघानिया जो है सावित्री का बॉस है और उससे अपने पुत्र अशोक, अशोक कौन है तो इनका पुत्र है, अशोक की नौकरी की सिफारिश करती है। देखिए सभी महत्वपूर्ण है, हम जब भी कोई वीडियो क्लास लेकर आते हैं तो संपूर्ण नोट्स को लेकर आते हैं, आपको समझ में पूरा आ जाए। सावित्री और महेंद्र नाथ के तीन संतान हैं, दोनों से क्या है, तीन संतान हुए। अशोक जो सबसे बड़ा है, जिसका उम्र कितना बताया गया है, इक्कीस वर्ष। दो लड़कियां हैं, एक का नाम है बिन्नी, एक का नाम है किन्नी। बिन्नी बीस वर्ष की है और किन्नी तेरह वर्ष की है, कहीं बारह से तेरह वर्ष भी बताया गया है। अब यहाँ देखिए सावित्री के बारे में, सावित्री विशेष अवसर पर दूसरी साड़ी पहनती है। जब भी दूसरी साड़ी पहनती है तो किसी विशेष अवसर पर। एक पॉइंट और महत्वपूर्ण है सावित्री के लिए, सावित्री जीवन में जिस विलास व्यसन की पूर्णता की तलाश में रहती है उसमें असफल होकर आधे अधूरे जीवन बिताती है। यानी सावित्री अपने जीवन में जिस विलास व्यसन को की पूर्णता की तलाश में रहती है, जिसके कारण कई पुरुषों के साथ उसका संबंध रहता है, संपर्क रहता है, परंतु अंत में क्या होता है, अंत में वो असफल हो रहती है और वापस घर को लौटती है और पुनः अपना आधे अधूरे जीवन को ही बिताती है। ये चौथा पात्र है सिंघानिया, पुरुष दो की भूमिका में याद रखिए, पुरुष एक में महेंद्र नाथ था, पुरुष दो में सिंघानिया। पहनावा पतलून और बंद गले का कोट, ये भी याद रख लेना। पहनावा क्या है तो पतलून और बंद गले का कोट। सावित्री का बॉस है और चरित्रहीन आदमी है। कैसा आदमी है? चरित्रहीन आदमी है। सावित्री से संबंध रखता है। किससे संबंध रखता है? सावित्री से। सावित्री के कहने पर सावित्री के यहाँ अशोक की नौकरी के सिलसिले में बात करने आता है। यानी सावित्री जब सिफारिश करती है अपने पुत्र के बारे में तो उसके यहाँ चाय या कॉफ़ी पीने के लिए आता है।
सावित्री की बिन्नी पर गलत नज़र डालता है, यानी सावित्री की जो बेटी बिन्नी है जब उसके यहाँ आता है अशोक की नौकरी के सिलसिले में, तो उसकी बेटी, बड़ी बेटी बिन्नी को देखता है तो उस पर गलत नज़र से मतलब देखता है। सावित्री से, सावित्री से थोड़ा सा रुक जाना, हाँ, सावित्री से अवैध संबंध का भी अनुमान लगता है, यानी जिस प्रकार दोनों का बातचीत था उसे पता चलता है कि सावित्री से हो सकता है कि सिंघानिया का अवैध संबंध भी हो सकता है, इसका अनुमान लगता है। पांचवा पात्र है जगमोहन, पुरुष तीन की भूमिका में है। किस भूमिका में? पुरुष तीन की भूमिका में। इसका पहनावा क्या है? पतलून टी शर्ट, पतलून और टी शर्ट। सावित्री का सबसे पुराना प्रेमी है। ये क्या है? तो सावित्री का सबसे पुराना प्रेमी है। सावित्री को कुकू कहकर पुकारता है, ये सभी महत्वपूर्ण है, याद रखना। सावित्री को क्या कहकर पुकारता है? तो कुकू कहकर पुकारता है। सावित्री से आंतरिक संबंध भी रखता है, सावित्री से आंतरिक संबंध भी रखता है, जिसके बारे में महेंद्र नाथ भी जानता है। यानी इसका पति महेंद्र जो है वो भी जानता है कि सावित्री का जो है जगमोहन के साथ आंतरिक संबंध है, जो विवाह से पहले से ही है। अब देखिए, जगमोहन का हाथ में हमेशा सिगरेट का डब्बा रहता है और हमेशा वो सिगरेट पीते ही रहता है, यानी सिगरेट पीने का आदी है। कौन? तो जगमोहन। मीठा बोलकर लोगों को आकर्षित करता है। इसका एक और स्वभाव है जगमोहन का कि मीठा मीठा बोलकर लोगों को क्या करता है? तो लोगों को आकर्षित करता है। इधर से होगा। जगमोहन की न्यू इंडिया की गाड़ी, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। जगमोहन की गाड़ी का क्या नाम था? New India. सावित्री जगमोहन के साथ संपूर्णता की संपूर्णता को तलाशती है परंतु असफल रहती है। यानी सावित्री नाटक के अंत में जगमोहन के साथ भागने का भी प्रयास करती है, उसके साथ भागकर अलग रहने का प्रयास करती है, परंतु उसमें भी असफल रहती है। क्यों असफल रहती है? क्योंकि सावित्री जब कहती है, ये बात को रखती है, तो जगमोहन बोलता है कि मेरा भी जीवन उतना अच्छा नहीं है, है ना, ऐसा बोलती है। तो अंत में उसे लगता है कि जगमोहन के साथ भी वह संपूर्ण तरीके से उसका जीवन संपूर्ण नहीं हो सकता है, तो अंत में वो घर आ जाती है। सावित्री और जगमोहन के बीच नाजायज संबंध को महेंद्र नाथ भी जानता है। इसकी चर्चा तो हम दो तीन बार कर चुके हैं। अगला पात्र है जुनेजा, पुरुष चार की भूमिका में है। पुरुष चार की भूमिका में कौन है? तो जुनेजा है। पहनावा इसका क्या है? तो पतलून के साथ पुरानी काट का लंबा कोट, चेहरे पर बुजुर्ग सा एहसास। जुनेजा कौन है? तो महेंद्र नाथ का क्या है? तो मित्र है। महेंद्र नाथ का क्या है? मित्र है।
महेंद्र नाथ के साथ व्यवसाय करता है परंतु व्यवसाय में असफल होता है। महेंद्र नाथ के साथ क्या करता है? व्यवसाय करता है परंतु व्यवसाय में क्या होता है? असफल होता है। और जुनेजा, ए, थोड़ा सा रुक जाना, हाँ, महेंद्र नाथ के साथ व्यवसाय करता है परंतु व्यवसाय में असफल होता है, जिसमें ज़्यादा नुकसान महेंद्र नाथ को ही होता है क्योंकि महेंद्र नाथ कर्ज में चला जाता है। पैसे वाला आदमी है जुनेजा, कैसा आदमी है? तो पैसे वाला आदमी है। महेंद्र नाथ के बेकार होने के पर उस पर हमदर्द रखता है। जब महेंद्र नाथ को व्यापार में नुकसान हो जाता है तो उस पर क्या रखता है? हमदर्द रखता है। महेंद्र नाथ के मनोभाव मनोभाव को लेकर सावित्री के पास आता है और कहता है कि वह तुमसे छुटकारा पाना चाहता है। यानी महेंद्र नाथ के मनोभाव को लेकर वो किसके यहाँ आता है? पुरुषचार की भूमिका में सावित्री के यहाँ आता है, क्योंकि उस समय जिस समय आता है उस समय महेंद्र नाथ किसके यहाँ होता है? तो जुनेजा के यहाँ होता है। अब वहाँ से वो आता है और बोलता है सावित्री से कि तुम उससे क्या हो जाओ, वह तुमसे छुटकारा पाना चाहता है, वह तुमसे बहुत प्रेम करना चाहता है, फिर भी वह तुमसे क्या चाहता है? तो छुटकारा पाना चाहता है, ऐसा वो कहता है। अब यहाँ पर एक और बात होती हो सकता है कि ये अपने ही बोल रहा होगा जुनेजा, शायद जुनेजा ही चाहता होगा कि सावित्री क्या करे तो महेंद्र नाथ को छोड़ दे, ऐसा भी संभावना दिखता है। परंतु जो लेकर आता है यही बात लेकर आता है कि वह तुमसे छुटकारा पाना चाहता नहीं, महेंद्र नाथ तुमसे छुटकारा पाना चाहता है। एक समय जुनेजा भी सावित्री के संपर्क में था। एक समय भी ऐसा था कि जुनेजा भी था, वो सावित्री के संपर्क में था, क्योंकि सावित्री अपने जीवन के संपूर्णता की तलाश में कई पुरुषों के तलाश में थी। उसमें एक बार जुनेजा भी उसके संपर्क में आया था। अगला पात्र है अशोक, महेंद्रनाथ का बड़ा लड़का, उम्र लगभग 21 वर्ष, घर में बेकार बैठा रहता है यानी बेरोजगार है। सावित्री इसकी नौकरी की सिफारिश अपने बॉस सिंघानिया से करती। किसे करती है? सिंघानिया से करती है। अशोक बीएससी के तीसरे साल बीमार होने से पढ़ाई छोड़ देता है, यानी फेल हो जाता है। यानी बीए में क्या हो जाता है? तीसरे साल में फेल हो जाता है। छोड़ देगा तो फेल ना हुआ। फिल्म अभिनेत्रियों की तस्वीरें हमेशा देखता रहता है और उसे काटते भी रहता है। यानी फिल्म अभिनेत्रियों की तस्वीरें देखना, अखबार में उसे काटते रहना, और अश्लील किताबों में रुचि रखता है। कैसी किताबों में रुचि रखता है? अश्लील किताबों में। सावित्री के प्रेमियों का अपने घर में आना इसे पसंद नहीं है। यानी सावित्री के जो प्रेमी है सभी एक एक करके जब सावित्री के यहाँ आती है तो यह अशोक को अच्छा नहीं लगता है। अशोक को चित्र बनाने में बड़ा मजा आता है। अशोक पेड़ पर बिन्नी का चित्र बनाता है। किसका चित्र बनाता है? बिन्नी का। अशोक उद्योग सेंटर में काम करने वाली लड़की जिसका नाम था वर्णा, याद रखना अशोक जो है उद्योग सेंटर में कोई काम करने वाली लड़की का नाम था वर्णा, उस लड़की से क्या करता है अशोक? प्रेम करता है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है।
अब चलते बिन्नी की ओर। बिन्नी अशोक की बड़ी लड़की है, उम्र कितना है तो बीस वर्ष। महेंद्र नाथ और सावित्री की बड़ी लड़की, सावित्री का प्रेमी मनोज के साथ भागकर विवाह कर लेती है। यानी सावित्री जो ए, ए, बिन्नी जो है वो सावित्री का एक प्रेमी मनोज था, क्योंकि उसके संपर्क में भी सावित्री थी, पर मौका देखते ही सावित्री का प्रेमी जो मनोज है वो क्या करता है, बिन्नी को ही भगाकर उससे क्या करता है, विवाह कर लेता है। बिन्नी अपनी माँ से पचास, यहाँ पचास पैसे होंगे, छूट गया है, तो बिन्नी अपनी माँ से पचास पैसे की छुट्टे मांगती है। आधे अधूरे नाटक में बिन्नी भी एक महत्वपूर्ण पात्र है। बिन्नी पति के डर से नौकरी नहीं करती है, यानी बिन्नी अपने पति मनोज के डर से क्या करती है, नौकरी नहीं करती है। अगला पात्र है किन्नी। सावित्री और महेंद्र नाथ की छोटी लड़की है, उम्र कितना है तो लगभग तेरह वर्ष। उदंडता और विद्रोह का स्वभाव है इसका। हर बात में जिद करने वाली लड़की है। यौन संबंधों में भी रुचि लेती है। अब तेरह वर्ष का उम्र है और यौन संबंधों में रुचि लेना प्रारंभ कर दी है। अशोक से हमेशा चिड़चिड़ापन रखती है, हमेशा अशोक से लड़ाई झगड़ा होते रहता है, नहीं अशोक से हमेशा लड़ते रहती है। अन्य पात्र में है शिवजीत, सावित्री के संपर्क रखने वाला व्यक्ति। शिवजीत चरित्र में दोगले किस्म का आदमी है। फिर एक है मनोज। मनोज कौन है तो काम वासना से लिप्त आदमी, सावित्री का प्रेमी और बिन्नी का पति। यानी एक समय सावित्री का प्रेमी था, परंतु बाद में बिन्नी को घर से भगाकर उसे शादी कर लेता है। किससे तो बिन्नी से। अब चलते हैं, ये तो पात्र परिचय हो गए, अब हम संपूर्ण कथासार की ओर चलते हैं। जो विद्यार्थी अभी तक नहीं जुड़ेंगे जुड़ जाएं, बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है। संपूर्ण कथासार। आधे अधूरे नाटक की कथा शहर में रहने वाले मध्यवर्गीय परिवार की कथा है। किसकी कथा है तो आधे अधूरे नाटक की जो कथा है वो शहर में रहने वाले मध्यवर्गीय परिवार की कथा है। परिवार का प्रत्येक सदस्य अपने जीवन अधूरापन महसूस करता है। यानी परिवार का जो प्रत्येक सदस्य है वो अपने जीवन में क्या करता है, अधूरापन महसूस करता है। महेंद्र नाथ और सावित्री इस नाटक में पति और पत्नी है। क्या है? पति और पत्नी है। महेंद्र नाथ एक समय अपने मित्र जुनेजा के साथ व्यापार करता था, तो उसके घर में खुशहाली थी। उसके घर में क्या थी? खुशहाली थी। महेंद्र नाथ घर का गृह स्वामी था। घर में सारी सुख सुविधाएं थी। बच्चे कॉन्वेंट स्कूल में एक, हाँ, कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ा करते थे। समाज में मान मर्यादा और प्रतिष्ठा भी थी, परंतु व्यवसाय में लगातार नुकसान होने से महेंद्र नाथ की आर्थिक स्थिति बहुत खराब हो जाती है। महेंद्र नाथ जुनेजा का कर्जदार बन जाता है। यानी एक समय महेंद्र नाथ जुनेजा के साथ मिलकर व्यापार करता था, घर में खुशहाली थी, वह घर का स्वामी था, उसके बच्चे कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ते थे, है ना।
समाज में मान मर्यादा और प्रतिष्ठा भी थी, लेकिन व्यवसाय यानी व्यापार में लगातार नुकसान होने से महेंद्र नाथ की आर्थिक स्थिति खराब हो जाती है और वह अपने मित्र जुनेजा का क्या हो जाता है, कर्जदार हो जाता है। सावित्री किसी ऑफिस में काम करके अपने घर की किसी तरह चलाती है, यानी सावित्री जो है किसी ऑफिस में काम करके किसी प्रकार क्या करती है, अपने घर को चलाती है। घर के सभी सदस्य एक दूसरे से क्या हैं तो टूटे हुए हैं। सावित्री की कमाई पर पलता हुआ बेकार बैठा महेंद्र नाथ अपने आप को बहुत कोसता है। अपने आप को क्या करता है, बहुत कोसता है। घर में महेंद्र नाथ की स्थिति नौकर की भांति है। घर की खराब हालात को देखकर सावित्री अपनी बेटी, सावित्री जो है अपनी बेटी यानी उसकी प्रेमी मनोज के साथ भागकर शादी कर लेती है। यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, घर की खला खराब हालत देखकर यहाँ पर बिन्नी होगा, क्या होगा, बिन्नी। ओ नहीं, ठीक है ठीक है, थोड़ा सा इसको फिर से पढ़ेंगे। घर की खराब हालात को देखकर सावित्री की बेटी, यही हो गया ना, सावित्री की बेटी यानी बिन्नी, उसकी प्रेमी, किसकी प्रेमी, तो सावित्री की प्रेमी मनोज के साथ भागकर क्या करती है, शादी कर लेती है। क्योंकि घर में सभी लोग एक दूसरे से एक प्रकार से कोई किसी का एक प्रकार से मनोभाव किसी का मैच नहीं करता है, सभी एक दूसरे से चिड़चिड़ेपन में रहते हैं। जब घर का हालत खराब देखती है तो सावित्री की बेटी जो है बिन्नी, सावित्री के ही प्रेमी मनोज के साथ भागकर क्या करती है, शादी कर लेती है। परंतु अंत असंतुष्ट होने पर वापस अपनी माँ यानी सावित्री के घर आ जाती है। परंतु जब असंतुष्ट हो जाती है और इसे भी संपूर्णता की तलाश है, ये भी नहीं कर पाती है, अंत में क्या करती है, अपने माँ के घर वापस आ जाती है। धन के अभाव में पति पत्नी के बीच हमेशा तनाव रहता है। सावित्री अपने जीवन की संपूर्णता की तलाश में अन्य पुरुषों से संबंध जोड़ती है, परंतु निराशा ही मिलता है। यानी धन के अभाव में पति पत्नी यानी महेंद्र नाथ और सावित्री के बीच तनाव ही रहता है। सावित्री अपने जीवन में संपूर्णता की तलाश में अन्य पुरुषों से संबंध भी जोड़ती है, परंतु निराशा ही मिलता है। किसी से सावित्री को संपूर्णता जीवन नहीं मिल पाता है। सावित्री घर की आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए गलत रास्ते को अपनाते हुए जुनेजा, सिंघानिया, जगमोहन, मनोज इत्यादि से संबंध जोड़ती है। सावित्री अपने बेरोजगार बेटे की नौकरी की सिफारिश के लिए अपने बॉस सिंघानिया को घर बुलाती है। सभी महत्वपूर्ण है। सावित्री अपने घर की आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए अन्य पुरुष जैसे जुनेजा, सिंघानिया, जगमोहन, मनोज इत्यादि से संबंध जोड़ती है, फिर भी जो संपूर्णता मिलनी चाहिए वो नहीं मिल पाती है और घर की आर्थिक स्थिति अच्छी होनी चाहिए वो भी नहीं हो पाती है। सावित्री अपने बेरोजगार बेटे की नौकरी की सिफारिश के लिए अपने बॉस किसको बुलाती है, तो सिंघानिया। पर सिफारिश है, ताला जैसा होगा, सिफारिश के लिए अपने बॉस सिंघानिया को घर में बुलाती है।
सिंघानिया दोगले किस्म का आदमी है। कैसा आदमी है? तो सिंघानिया जो है दोगले किस्म का आदमी है। वह बिन्नी पर गलत नज़र से देखता है। किस पर? तो सावित्री की बड़ी लड़की बिन्नी पर गलत नज़र से देखता है। सिंघानिया के जाने के बाद जगमोहन आता है। जब सिंघानिया चला जाता है फिर कौन आता है? जगमोहन यानी पुरुष दो आता है, पुरुष तीन आता है। सावित्री जगमोहन के साथ भागकर अलग जीवन बिताना चाहती है, परंतु निराश होकर वापस घर को लौटती है। यानी जगमोहन के साथ भागना चाहती है, परंतु जगमोहन से भी उसे निराशा मिलती है। तो अंत में वह कहाँ आती है? वापस अपने ही घर लौट आती है। नाटक के अंत में सावित्री के घर जुनेजा आता है, जो पुरुष चार की भूमिका में आता है, जो सावित्री को महेंद्रनाथ से अलग होने को कहता है। यानी क्या कहता है? तुम महेंद्रनाथ को किसी तरह छुटकारा दे दो। सावित्री द्वारा अनेक प्रभावशाली व्यक्तियों को घर में बुलाने से महेंद्र घर से निकलकर जुनेजा के यहाँ चला जाता है। यहाँ ध्यान दीजिएगा, सावित्री के अनेक पुरुषों, प्रभावशाली पुरुषों से व्यक्तियों को बुलाने से महेंद्रनाथ घर से निकलकर जुनेजा के यहाँ चला जाता है। उसके बाद जुनेजा आता है। जुनेजा आता है और कहता है कि महेंद्रनाथ से अलग होने की बात है। बोलता है कि तुम महेंद्रनाथ से किसी तरह अलग हो जाओ, वह तुमसे छुटकारा पाना चाहता है। कौन? तो महेंद्रनाथ। महेंद्रनाथ सावित्री से बहुत प्रेम करता है, परंतु सावित्री के नज़र में इसका कोई मोल नहीं। यानी जुनेजा से ही पता चलता है कि महेंद्रनाथ तुमसे बहुत प्रेम करता है, परंतु सावित्री के नज़र में इसका कोई मोल नहीं। अब देखिए, नाटक की कथा का जो अंत होता है वो पति पत्नी का वापस घर लौटने से, यानी पत्नी जो है वो जगमोहन के साथ भागना चाहती है, वो भी वापस अपने घर को लौट जाती है। और इधर जग महेंद्रनाथ अब फैसला किया था वह वापस अपने घर नहीं जाएगा, परंतु ये भी क्या होता है, वापस अपने घर को लौटता है। यानी दोनों वापस आ जाते हैं, यानी किसी को संपूर्णता नहीं मिल पाती है। इसमें अन्य कुछ गौण कथाएं, कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। अशोक उद्योग वाली, देखिए एक एक पॉइंट महत्वपूर्ण यहाँ इसको भी हम लेकर आए, वो तो संपूर्ण कथा का सार था। और कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है जिसे हम लेकर आए हैं। अशोक उद्योग वाली लड़की वर्णा से प्रेम करता है, यानी उद्योग में काम करने वाली लड़की वर्णा से प्रेम करता है। बिनी अपने पति मनोज के डर से नौकरी नहीं करती है। किन्नी तेरह साल में ही यौन संपर्कों में रुचि लेती है। महेंद्रनाथ पाँच पैसे का अखबार खरीदता है। कितना पैसे का? तो पाँच पैसे का अखबार खरीदता है। अब छोटी लड़की जो किन्नी, यहाँ पर बिन्नी हो गया या किन्नी होगा, है ना, छोटी लड़की किन्नी फाउंडर्स डे में पीटी के लिए तीन नए टिकट बनवाने के लिए मिस बनर्जी को कहा है। किसको कहा है? तो मिस बनर्जी को।
आधे अधूरे नाटक नाट्य स्थल मकान में बैठने का कमरा है। आधे अधूरे नाटक में कुल तेरह पात्र हैं। कितने पात्र हैं? तेरह पात्र हैं। सभी पात्रों को भी देख लेते हैं यहाँ पर। सबसे पहले पुरुष पात्र में देख रहे, पुरुष पात्रों में कुल कितने? तो आठ पुरुष पात्र हैं। काले सूट वाला आदमी पुरुष एक, पुरुष एक में महेंद्रनाथ, पुरुष दो की भूमिका में सिंघानिया, पुरुष तीन की भूमिका में जगमोहन और पुरुष चार की भूमिका में जुनेजा। इसके अलावा अशोक, महेंद्रनाथ का पुत्र, मनोज, बिन्नी, बिन्नी की, बिन्नी का पति और सावित्री का प्रेमी, शिवजीत सावित्री के संपर्क में आने वाला व्यक्ति। ये सभी पुरुष पात्र के रूप में, यानी कुल आठ पुरुष पात्र हैं आधे अधूरे नाटक में। अब स्त्री पात्र को देख लेते हैं। सावित्री स्त्री है, यानी महेंद्रनाथ की पत्नी बिन्नी, सावित्री की बड़ी लड़की किन्नी, सावित्री की छोटी लड़की। रेखा कौन है? तो किन्नी की सहेली है जो गौण पात्र के रूप में आई है। और एक और वर्णा है अशोक की प्रेमिका और उद्योग सेंटर में काम करने वाली लड़की। तो कुल कितने? तो कुल पांच स्त्री पात्र, यानी पांच स्त्री पात्र और आठ पुरुष पात्र, कुल कितना हो गए? तेरह पात्र इसमें हैं, यानी आधे अधूरे नाटक में। और देखिए आगे, महेंद्रनाथ पहले प्रेस, पहले प्रेस का व्यवसाय करता था, फिर दूसरी बार फैक्ट्री खोला, परंतु दोनों में ही उसे क्या हुआ? नुकसान ही नुकसान हुआ, जिसके कारण वो कर्ज में चला गया। सावित्री का बॉस सिंघानिया जो है दफ्तर का चीफ कमिश्नर है। कौन है? तो सावित्री का बॉस सिंघानिया जो है दफ्तर का चीफ कमिश्नर है। उसकी तनख्वाह कितना है? तो पाँच हजार रुपया। आधे अधूरे नाटक में जब भी अन्य पुरुष, आधे अधूरे नाटक में जब भी अन्य पुरुष सावित्री के घर में आते हैं तो महेंद्रनाथ घर से बाहर चला जाता है। यानी आधे अधूरे नाटक में जब भी अन्य पुरुष उसके यहाँ आए हैं, पुरुष दो, पुरुष तीन, पुरुष चार, उस समय क्या तो महेंद्रनाथ घर में उपस्थित नहीं होता, किसी न किसी तरह वह बाहर चला जाता है। आधे अधूरे नाटक का प्रकाशन राधा कृष्णन प्रकाशन यानी धर्मयुग पत्रिका, याद रखना, राधा कृष्णन प्रकाशन और कौन सी पत्रिका? धर्मयुग पत्रिका दिल्ली द्वारा उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। आधे अधूरे मोहन राकेश जी का अंतिम नाटक भी माना जाता है, क्योंकि इनका एक और नाटक जो अप्रकाशित था तो इसे ही अंतिम नाटक माना जाता है। अब प्रमुख संवादों की भी संवादों को देख लेते हैं, इसमें प्रमुख संवाद भी आए हैं। यहाँ देखिए संवाद है, बॉस सिंघानिया के आने के संबंध में स्त्री यानी सावित्री का पुरुष एक यानी महेंद्र नाथ के प्रति कथन है, आज वह फिर आएगा अभी थोड़ी देर में, तब तो घर पर रहोगे तुम, उसे किसी के यहाँ खाना खाने आना है इधर, पाँच मिनट के लिए यहाँ भी आएगा। लोगों को तो ईर्ष्या है मुझसे कि वह दो बार मेरे यहाँ आ चुका है, आज तीसरी बार आएगा। ये किसे कहती है? तो महेंद्र नाथ को सावित्री कहती है। और क्योंकि जब भी कोई पुरुष सावित्री के यहाँ आता है तो महेंद्र नाथ घर में नहीं रहता, इसलिए कह रहा है, कह रही है अपनी पति से कि तब तो तुम घर पर रहोगे, यानी घर पर रहोगे, परंतु वो रहता नहीं, किसी न किसी तरह वहाँ से चला ही जाता है।
और भी महत्वपूर्ण संवाद आए हैं। ये है सावित्री का कथन पुरुष एक के प्रति बड़ी लड़की बिन्नी के विषय में। तो तुम खुद ही क्यों नहीं पूछ लेते उससे जो पूछना चाहते हो? तुम्हारा कुछ भी करना किसी न किसी वजह से गलत होता है, मुझे पता नहीं। फिर है स्त्री पुरुष एक महेंद्र नाथ से। फिर स्त्री सावित्री ही बोलती है, जो दो रोटी आज मिल जाती है मेरी नौकरी से वह भी न मिल पाती, लड़की भी घर में रहकर बुढ़ा जाती, पर यह न सोचा होता किसी ने कि। ये कहकर वो क्या होती है, गुस्से से लाल हो जाती है सावित्री। और भी कथन है, ये भी सावित्री का पुरुष एक से ही है। तुम्हारा घर, हूँ, सचमुच तुम अपना घर समझते हो इसे? दस साल पहले कहना चाहिए था मुझे जो कहना चाहती हूँ, नहीं होने पाएंगे ग्यारह साल, इसी तरह चलता रहा सब कुछ तो। यानी सावित्री महेंद्र नाथ से कहती है कि दस साल पहले हमको कहना चाहिए था, परंतु ग्यारह साल नहीं हो पाएंगे अगर इसी प्रकार चलता रहा तो। अर्थात वो महेंद्र नाथ से छुटकारा पाना चाहती है किसी अन्य पुरुष के तलाश में, इसीलिए वो कहती है। आगे है, अब सिंघानिया जो है वो ए, किसके देखकर, तो बिन्नी को देखकर क्या बोलती है, बहुत प्यारी बच्ची है, मैं भी पूछ लूँगी किसी दिन आपसे, इससे भी कह दूँ आकर मिले आपसे एक बार। नहीं, ये स्त्री का कथन है ना, स्त्री सिंघानिया से कहती है अपनी बेटी के बारे में कि बहुत प्यारी बच्ची है, मैं भी पूछ लूँगी किसी दिन आपसे, इससे भी कह दूँ आकर मिले आपसे एक बार। आगे है, मैं वहाँ पहुँच गई हूँ जहाँ पहुँचने से डरती हूँ ज़िंदगी भर, मुझे आज लगता है कि मैं सच कह रही हूँ। आज अगर तुम मुझसे कहो कि देखो तुमसे बहुत बातें करनी है आज, ये किसका कथन है? तो ये सावित्री का ही कथन है। सावित्री किससे कह रही है? सावित्री जो है वह जगमोहन से कह रही है। किससे कह रही है? जगमोहन से। अन्य बहुत सारे कथन है, सभी कथन देखिए बहुत महत्वपूर्ण है, सभी कथन का नोट्स आपको चाहिए, नोट्स भी मिल जाएंगे। तो ये सभी कथनों को पढ़ लेना, बहुत ही महत्वपूर्ण कथन सभी है, जितने भी महत्वपूर्ण कथन परीक्षा के दृष्टि है सभी कथनों को लेकर आए हैं। अब कथन के बाद इसमें फिर है नीचे आधे अधूरे नाटक के विषय में विद्वानों के क्या क्या मत रहे उसकी चर्चा करते हैं। आधे अधूरे में नाटक की आधे अधूरे नाटक आधे अधूरे में नाटक की सही भाषा का गहरी तलाश, ये नेमी चंद्र जैन जी कहते हैं आधे अधूरे में नाटक की सही भाषा की गहरी तलाश है। अब देखिए अधूरे नाटक के संबंध में गिरीश रस्तोगी जी क्या कहते हैं, आधे अधूरे की नाट्य भाषा एक और ठोस कदम है। आधे अधूरे की जो नाट्य भाषा है एक और ठोस क्या है तो कदम है।
ओम शिवपुरी जी क्या कहते हैं? आधे अधूरे मुझे समकालीन जीवन का पहला सार्थक नाटक लगता है। क्या लगता है? तो मुझे समकालीन जीवन का पहला सार्थक नाटक लगता है। उसके बाद महेंद्र महेश आनंद क्या कहते हैं? यह नाटक विघटित होते हुए भी मध्यवर्गीय परिवार में व्याप्त कुंठाजन्य घुटन कुंठाजन्य घुटन और उससे मुक्त होने की व्यवस्था को पेश करता है। ये कौन बोलते हैं? तो महेश आनंद जी। उसके बाद बच्चन सिंह क्या कहते हैं इस नाटक के बारे में? ऐतिहासिकता के दृष्टि से स्वच्छंदवाद काल में जो स्थान प्रसाद का है, उत्तर स्वच्छंदवाद में वही स्थान मोहन राकेश का है। ये कौन कहते हैं? तो बच्चन सिंह कहते हैं। इसके अलावा इस इसमें बहुत सारे महत्वपूर्ण एमसीक्यू भी है, इसे भी आप अगर नोट्स लेंगे तो आपको ये भी मिल जाएंगे। इसका उत्तर भी यहाँ पर दिया हुआ है, यानी उत्तर भी मिल जाएगा। तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये वीडियो क्लास आपके लिए रहा होगा, मुझे उम्मीद है। साथ ही साथ अगर आपको अगर कोई सीजीएल की तैयारी करें या हिंदी साहित्य का इतिहास का नोट्स किसी को चाहिए तो Bharti Vision Classes पर सब कुछ क्या है, आपको सब कुछ मिल जाएंगे। नोट्स आपको चाहिए तो देखिए यहाँ सारे नोट्स आपको उपलब्ध मिलेंगे। आपको आदिकाल से लेकर रीतिकाल, भक्तिकाल, आधुनिक काल, जो कुछ चाहिए सब कुछ आपको क्या हो जाएंगे, Bharti Vision Classes पर मिल जाएंगे। जिसको भी लेना हो आज ही Bharti Vision Classes Telegram group में ज्वाइन करें, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अब मैं आपसे विदा लेता हूं। साथियों, वीडियो क्लास आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें, जित जो विद्यार्थी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब करें और जितना हो सके वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य विद्यार्थी जो हिंदी साहित्य की तैयारी कर रहे हैं उनके पास चला जाए, क्योंकि आधे अधूरे जो नाटक है ये लगभग सभी प्रतियोगी परीक्षा में लगा हुआ है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस क्लास को पढ़ने के बाद आपको आधे अधूरे नाटक में जितना महत्वपूर्ण तथ्य आपके दिमाग में चले जाएंगे और परीक्षा में कभी कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। तो मुझे उम्मीद है यह क्लास बहुत बेहतरीन साबित आपके लिए हुआ होगा। चलिए तब तक के लिए सभी को धन्यवाद।